नदी अफवाह तंत्र से आने वाले परिक्षाओं में पुछा जाएगा So guys, आज की class start करते हैं महानदी अफवाह तंत्र से जो की CG, Vyapam और PSC में अक्सर पुछे जाने हैं और प्रसन है आपको महानदी अफवाह तंत्र यानि की 36 जल्ड की नदी अफवाह तंत्र से वीडियो अप्लोड की जाते हैं साथ ही बेल आइकन के घंटी को All पर सेट कर लेजेगा ठीक है तो चलिए बात करते हैं महानदी अफवाह तंत्र की दीखे दोस्तों जो लोग SI Pre की तयारी कर रहे हैं उनका एक्जाम 6 नवंबर को है ठीक है SI Pre की एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो उनका एक्जाम 6 नवंबर को है और हॉस्टल वाड़ना की तयारी कर रहे हैं साथ ही चाहे आप फ्यापम की तयारी करो या हॉस्टल वाड़ना की ठीक है चाहे आप किसी भी एक्जाम की तयारी करो वहाँ से आपके 36 गड़ से आपका 20 से 25 नंबर कोश्चन पूछे जाते हैं ठीक है अगर वीडियो को अभी तक सस्क्राइब करके नहीं रखा है तो जल्दी से वीडियो को सस्क्राइब कर लेजएगा लेटेस्ट टैंपल लेटेस्ट वीडियो अपलोड की जाती है देखें दोस्तों महानदी अफवात तंत्र के बारें बात करें तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं महानदी अफवात तंत्र है तो आप सभी को मैं दिखांगा देखें पूरा डिटेल से देखेंगा ठीक है महानादी जो अफ़ात अंत्र है ये वाला ठीक है ये एक पाठ है इसको जूम करके मैं दिखा देता हूं आपको ध्यान से समझेगा जो खुटा खट बांध है ये एक्जाम में अभी हाल ही में आया था सीजी सीजी प्यून के एक्जाम में आता है खुटा खट बांध कहां इस्थित है तो ये आपका बिलास पूर में इस्थित है ठीक है बिलास पूर में इस्थित है खुटा खट बांध कहां इस्थित है बिलास पूर में इस्थित है तो देखे दोस्तों यहाँ पर महानादी क अफाहा तंत्र से बिलकुल प्रस्रवा पूछे जाते ह MARY methi-e me toes do single ऐसी लिए बार बार बोर रहूं ओज़ जल्र इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लिजेगा अगर अभी तक नहीं किये हैं एक खुडिया बांध है यह मिनी माता बांध है ठीक है मिनी माता परियोजना बांध ठीक है देखिए दोस्तों अगर साथ में कॉपी रखें तो नोट करती जाएगा नदी अफवातंत्र को पांच भागों में बांटा गए कितने भागों बांटा गए पांच भागों में बांटा गए ठीक है जो नदी अफवातंत्र है उसको पांच भागों में बांटा गए कौन कौन से तो पहला आप नोट कीजिएगा ठीक है महा नदी ठीक है दूसरा है गुदागरी नदि तीसरा सोण नदि चांतह medagani नदि around पांचवा नर्मदा नदि सब्से छोती नदि या अफ़ात अंतर के बात करें तो वह आ अपकर नर्मदा नदी ठीक है और सबसे बड़ी अफवात तंत्र है महा नदी ठीक है महा नदी है जो सबसे बड़ी अफवात तंत्र है तो उसका प्रतिसत कितने पता है आप लोगों 56.15% है महा नदी का और सबसे छोटी नदी है नर्मदा नदी जो की इसका कितना पता है 0.55% ठीक है 0.55% और ये बात करें कि गोदावरी नदी यानि कि जो गोदावरी नदी है 36 अदी की दूसरा और सबसे बड़ा अफवात अंतर है इसको copy में note कर लिजेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं गोदावरी नदी ठीक है यह जो गोदावरी नदी है दक्षिन की सबसे बड़ी नदी है ठीक है दक्षिन की सबसे बड़ी नदी है गोदावरी नदी और दूसरा है ठीक है, 36 गण में दूसरा सबसे बड़ा अफवाह तंत्र है, देखे सोंडूर है, सीका सेर, माडाम से लिए दूद्वा, ये बिलकुल एक्जाम में आता है, प्रस नखरखरा है, ठीक है, एक्जाम में आता है, तो चलिए इसका डेटेल देखते हैं, जो लोग अभी तक आने की तायारी करने है, उनकी लिए बेश्ट अक्लास है, ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखे, 36 गण में पांच अफवाह तंत्र है, जो इस प्रकार है, ठीक है, पहला महानदी अफवाह तंत्र, ठीक है, नोट किजिए, महानदी अफवाह तंत्र, 58.48 कि दक्षिन की ओर इस्थित है गुदावरी नदी अफवाह तंत्रा 28 परसंट यानि कि 28 परसंट सोन नदी यानि कि सोन गंगा अफवाह तंत्र यह 13 परतिसाथ है कितना है 13 परतिसाथ ये ब्राम्हणी नदी अफवात तंत्र है तो ब्राम्हणी नदी अफवात तंत्र की बात करें तो 1.03% यानि कि जो है 1.03% है ब्राम्हणी नदी नर्मदा नदी की बात करें तो जो नर्मदा नदी है 0.55% है तो 36 गड़ में पांच तरह के अफवात अंत्र पाई जाते हैं तो ध्यान से समझेगा ठीक है अब चलिए देखते हैं महानदी अफवात अंत्र पहला देखते हैं तो इसका उदगाम सिहावा पर्वत यानि कि धमतरी इसका पूर्वा नाम क्या है सुक्ति मति जो की एकजाम सीजी पियसी सीजी पियसी एकजाम में आया हुआ प्रसन है ठीक है सिहावा परवत यानि कि धमतरी पूर्व नाम सुक्ति मती तो महानदी अफवात अंतर के पूर्व नाम पूछा गया था सुक्ति मती आएगा और साथ ही देखी इसको नोट करते चलेगा जो महानदी अफवात अंतर है सिहावा परवत के फरसिया नामा के इस्थान से प्राप्त होता ये धमतरी से ठीक है कहां से धमतरी इसको नोट कीजिएगा सिहावा परवत के धमतरी धमतरी जीला में फरसिया नामा के इस्थान से कौन सा फरसिया नामा के इस्थान से प्राप्त किया जाता है ठीक है चलिए इसके बद मुहावना देखते हैं जो मुहावना के विसारजन है कटक उडिसा बंगाल के खाड़ी में इस्थित है पुल लंबाई की बात करें तो च्छतिसगड़ में जो महानधी का फातंत्र आठ सो अन्ठावन किलो मिटर है जबकि महानधी जैस च्छतिसगड़ के विस्थित में महानधी विंद्रवति नदी के मध्य जल्वी भाजग परवत को क्या कहा जाता है एक्जाम में आया हुआ प्राशन है ठीक है केस काल खाटी कहा जाता है 36 गड़ में तेल नदी प्रवाहित होती है, तेल नदी कहां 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 प्रवाहित होती है, तेल पर उरिशा में हीरा कुनबान निर्मित है ठीक है फाल्स पर पॉइंट है देखी इसको पॉइंट गिरता है समुद्र में चलिए कॉपी रखें को नोट करते चलिएगा महा नदि के संगम की जो कि हालही में वया प्राशंत परिछाओं में पूछा गया है ठीक है राजिम देखते हैं तो महा नदि सोंदूर और पहड starts Jay emissions नदियों का संगम है मांड़ नदी और लात नदी ठीक है जो चंदरपूर है कौन-कौन सा है महा नदी मांड़ नदी और लात नदी एनि टीनों ही नदियों का संगा में चंदरपूर ठीक है नोट कर लिए यहां तक चलिए अब यह एकजाम में आया हुआ है देखे इसको हाइड्रो की एक्जाम में पूछा गया था कि गंग्रेल में गंग्रेल बान में 10 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है जब कि सीका सारबान में 7 मेगावाट का उत्पादन किया जाता है अब चलिए बात करते हैं सहायक नदी की तो सहायक नदी भी एक्जाम में पूछा जात स्युनात नदी Тट मांड नदी और केलो नथी कौन.' सिल्यारी नदी सोंधुर नदी पैरी नदी कोडार नदी लात नदी यह कोडार नहीं है ना कोडार वाला यह वाला था सुखा नदी ठीक है और लात नदी इसके बाद बात करें तो यहां पर एक और आएगा दूद नदी ठीक है दूद नदी ठीक है जो दूद नदी है तो यह पस्चीम है आपको यह पूर्व है ठीक है तो पस्चीम से पूर्व की और बहती है दूद्र नदी ठीक है तो उत्तर की और सहायक नदी कौन-कौन से तो यह आपको उत्तर हो गया है यह आपको दक्षण हो गया ठीक है तो यह उत्तर की और सहायक नदी है सिमनात नदी हस्देव नदी बुराई नदी माँध नदी और केलो नदी ठीक है यहां तक आपको क्लियर हो गया है इसके बाद जो दक्षण के और जो सहक क Надी बताया ठीक है नदी इसको समझेग Also कई दजवाए दक्षण से आती है उसको सहक का जाता है तो 드ूद नदीSilihani इसको नोट करती हुए चलिएगा अब देखते हैं दूध नदी पश्चिम से पूर्वा पयोर쟁ती है जैस्ट जैनल से समझेगे दूध नदी जो पस्चिम से पूर्व की और बहती है पस्चिम से यह आपको पस्चिम हो गया यह आपको पूर्व हो गया ठीक है तो पस्चिम से लेकर पूर्व की और बहती है ठीक है वो आपका हो जाएगा दूद नदी कौन सी नदी है दूद नदी इसके बाद बात करें तो सीता नदी यहां से दुद्र नदी कहा जाता है कौन से नदी कहा जाता है सीता नदी ठीक है बिल्कूल यहां समझें आगे आ अब महानदी कि जो शाहेक नदी इसको मैं आप सर्छा को बता ढिए ऊँछ इसको ध्यान से समझेगा ठीक है एक बार दिखिएगा मैं जूम कर दे रहा हूं थोड़ा ठीक है यहां पर एक बर ध्यान से समझेगा यहां से जो निकलती है यह दूद नदी है ठीक है जो दूद नदी है कहां से निकलती है मलाज कुंडम की पहारी से निकलती है इसको नोट कीजिएगा यह पहारी है ठीक है यह पहाड़ी है तो यह पहाड़ी का नाम क्या है पता है आपको यह पहाड़ी का नाम आपका मलाज कुंडम पहाड़ी है यह मलाज कुंडम पहाड़ी ठीक है मलाज कुंडम पहाड़ी से निकलती है दूद नदी और जो सिहाव परवत है यहाँ से ठीक है जो सिहाव नदी यहां पर यह परवत है यहां पर ठीक है मलाज कुंडम पहाड़ी से निकलती है ठीक है जो यहां पर यहां से निकलती है यहां से इस्थित ऐसे करके गया हुआ है ठीक है तो यहां पर दिखेंगे को वो निकलता है सिहावा परवत ठीक है यहां पर एक परवत आजाएग रहा है ठीक है गंगरेल वाला ठीक है यह सीका सरवान यहां पर सात मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है कितना सात मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है ठीक है यहां तक क्लियर हुआ चलिए महानदी की सहायक नदी देखते हैं जो महानदी की सहायक नदी एक्जाम में पूछा जाता है जो सीवनात नदी है ठीक है सीवनात नदी है महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है ठीक है इसको नोट कीजिएगा महा नदी की सबसे बड़ी सायक नदी सीमनात नदी है जो सीमनात नदी है उत्तर की और बहती है तो चलिए उद्गम कहां से होता है तो उद्गम आपका पाना परस की पाड़ी अंबाकर जाओं की राजनान गाओं से कुल लंबाई की बात करें तो 290 किलोमेटर ठीक है तो 36 ग सबसे लंबी नदी सीमनात नदी है जिसके किलोमेटर है 290 प्रवा की बात करें तो मैं आप सबी को बता दिया हूं उसको नोट करती है चलिएगा संगम की बात करें तो जो संगम है सीविन नरायन में महा नदी से होकर बैसी है परिजोना ये एक्जाम में आ सकता है परिजो ठीक है विस्यस नोट कीजिएगा महा नदी की सबसे लंबी सायक नदी है कौन सी है सीवनात नदी ठीक है सीवनात नदी ठीक है इसको नोट कीजिएगा एक्जाम में आता है मैं बार बार बोर रहा है एक्जाम में आता है सीवनात नदी महा नदी की सबसे लंबी सायक नदी सीवनात नदी और 36 गड़ में बेहने वाली सबसे लंबी नदी 290 किलो मिटर, महा नदी के अपाद दूसरा और महत्रपूण नदी सीवनात नदी है, महा नदी के 36 गड़ के सरवाधिक छेतर गेरता है, महा नदी और इंद्रावती नदी के मध्याने के जली भाज़क परवत क क्या कहा जाता है केश कालगाटी कहा जाता है अइस एकजाम में लाया हूं ऐसे तो लंबाई की बात करते हैं 176 किलो मीटर साहक नदी कौन-कौन सी गर्ज, अरिहान, चोरनाई और तान नदी ठीक है तो महा नदी के संगम में हैं चांपा के केरा सिला देही में ठीक है जल प्रपात की वारे तो अमरित धारा जल प्रपात ठीक है पर वह देखें किनारे बसनअगर कॉरभ राट है बराई कहा है उद्रम कॉरभा से निकलती है है कोर्बा से निकलती है मांड़ नदी है तो मांड़ नदी इसको ध्यान समझे के एक्जाम में पूछता है 155 किलोमेटर है सहाग नदी कुरकुट और कोई राज मांड़ नदी घाटी कोईला के लिए प्रसिद्ध है किसके लिए प्रसिद्ध है कोईला के लिए प्रसिद्ध किलो नदी को लूडेंग की पहार ही कहा जाता है, लूरेंग यानि की टामाटर की राजधानी किस से कहा जाता है? टामाटर की राजधानी टेक है? कि जो राजधानी हैं लुड़ेंग की पहार पर इस्ठित है ठीक है उडीशा में महाधिम पाली महाधियी पर मिल जाता है एव नदी यह एग्जाम में आया वह है प्रशना हीराकुंड में देखे जो गडिब नदी हीरा कुंड ओंडे से दस किलो मिटर पहली इमानती पे मिल जाती है, यहाँपर कया पाए जाते है? सोने के कण पाए जाते हैं, सोना के कण पाए जाते हैं, ठीक है? मैं आप सब भी कोई इसलिए बार बार बोड रहा हूँ, क्योंकि यह PSC, SSC, SSC में नहीं आता, PSC और व्यापम के question में अकसर पुछे जाते हैं, ठीक है, तो आज का class यहीं पर समापत करें कि आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, सीता नदी, यह महा नदी की पहली सायक नदी है, ठीक है, उसके बाद दूद नदी जो कि यह तो सुखे मोसम भी पानी बैता रहता है, सोंधूरवान, ठीक है, उसको पैरूर है, जो पैरूर है, सीका सरवान इसी नदी पर बना है, ठीक है, इसी नदी पर बना है, कोडार है, जो वीर नरायन पर्योजना महा समंजिले में स्थित है, ठीक है, वीर नरायन कि पाड़ी महासमुन में चंद्रपूर में महानेदी से मिल जाती है इसका अफात अंतर के बात करता महासमुन जांजगीर चापा है यह इसको ध्यान से समझेगा यह वाला यह चाल्ट आप सभी के लिए इतना महनस से बनाए है इसको बिल्कुल रट लीजिएगा ठीक है वाटसप ग्रूप में इसको दे दूँगा मैं ठीक है वाटसप ग्रूप में दे दूँगा सीवनात नंती अंबगर चाओं की राजनांद गाओं 290 किलोमेटर अरपा मनियारी खारूं जमुनियर तंदूल सहाग नदी जैल प्रपात है ठीक है हजदेव है कैमूर की यह सब है आप सब ही के लिए बनाया गया है ठीक है यह आपको ग्रूप में मिल जाएगा डेली क्लासस करना चाहते है तो जल्दी से वीडियो को सस्क्राइब कर लीजेगा वीडियो को बिल आइकन के घंटी को आल पर सेट कर लीजेगा जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अ इस वीडियो को अधिक से अधिक से अधिक से एर करें ताकि अधिक स्टूडेंट के पास पहुंच सके और ऐसी परिक्षाओं की तयारी कर सके ठीक है तो जितना बन सके वीडियो को से